Hi friends, how are you? A very good morning to all of you. So today is 30th Jan. चलिए देखते हैं आज क्या था। अ, जिसने नहीं सुना है ट्वेंटी सेकेंड से ट्वेंटी नाइन तक का, प्लीज़ हम लोग वो लेक्चर ले आए हैं तो वो ट्वेंटी नाइन्थ जनवरी का आप सुन लीजिएगा प्लीज़। तो पेज वन का जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ ये थी कि न्यूयॉर्क टाइम्स में आया है कि इंडियन गवर्नमेंट ने परचेज किया है pegasus स्पाईवेयर जो इसराइल से, और उन्होंने टारगेट किया है, सर्वेलेंसेस किए हैं अपने सिटीजन्स की। उन्होंने ये भी कहा है कि जो इतनी वार्म इनकी फ्रेंडशिप हुई है प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की और इसराइल के प्राइम मिनिस्टर की, उसमें वही वजह थी कि जो 2019 में इंडिया ने जो सपोर्ट किया था इसराइल को, जो बेसिकली वोटिंग हुई थी यूएन की इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल में कि ऑब्जर्वर स्टेटस देना चाहिए पैलेस्टीनियन की ह्यूमन राइट ऑर्गेनाइजेशन को या नहीं, तो इंडिया ने सपोर्ट किया था इसराइल को और उन्होंने डिनाई किया था observer status to Palestinian human rights organisation. तो ये एलिगेशन लगाया है न्यूयॉर्क टाइम्स में, ठीक है। अब इसके लिए क्या इंपॉर्टेंट होता है कि आपको पेपर में कैसे लिखना होगा, अभी मैं वो बताता हूँ। उसके बाद ये ज़रूर, चाहे इंटरव्यू में आपसे पूछा जाए, तो सैयद अकबरुद्दीन जो थे, जो इंडिया के एम्बेसडर थे तो, अ, यूएन एट that time जब वोटिंग हुई थी, उन्होंने ये क्लेम को डिनाई किया। उन्होंने कहा कि मेरे पर कोई प्रेशर नहीं था, मुझे किसी से बात नहीं की थी, और ये जो भी मैंने किया था, डिसीजन लिया था, वो मैंने अपने पर्सनल कैपेसिटी पे लिया था, ठीक है। अब इंपॉर्टेंट क्या हो जाता है, जो नए बच्चे हैं, जो नया सुन रहे होंगे, तो देखिए pegasus के ऊपर हमने पूरे लेक्चर्स बना रखे हैं, क्या pegasus स्पाईवेयर है, इसकी editorial discussion, surveillance of journalist, ये सब हमने, ये लीगल है या ईगल इलीगल है, इंडियन लॉज क्या कहते हैं, ये ट्वेंटियथ जुलाई और ट्वेंटी फर्स्ट जुलाई को सुनिएगा प्लीज़। उसके बाद pegasus का आपको कंक्लूजन पॉइंट क्या लिखना है वो 30th जुलाई को डिस्कस किया था। और pegasus के जो फॉर्डर पॉइंट्स थे हमने एडिटोरियल डिस्कशंस में किए थे कि इंडिया सिग्नेटरी है universal declaration of human rights का, international covenant on, uh, civil and political rights, वो थर्ड अगस्त को सुनिएगा। उसके बाद एक सुप्रीम कोर्ट के व्यूज थे जो ट्वेंटियथ अक्टूबर को आए थे, उसका लेक्चर सुनिएगा। ये तीन चार लेक्चर्स बहुत इंपॉर्टेंट है इसके लिए। उसके बाद आप ये लिख सकते हैं, या अगर आपसे बात हो तो आप ये भी कह सकते हैं कि न्यूयॉर्क टाइम्स में भी ये रिपोर्ट आई थी, उन्होंने कहा था कि हाँ इंडिया ने खरीदा है और सर्वेलेंस की है, ठीक है। उसके बाद एक और इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी पेज वन पे, इंडिया एंड इसराइल ने जो हमारे फॉर्मल जो डिप्लोमेटिक रिलेशंस बने उसको 30 साल हो गए। अगर आपसे पूछा जाता है तो लास्ट जो हमने स्टार्ट किए थे तब 1992 में किए थे, PV Narasimha Rao CM, अ, प-, प्राइम मिनिस्टर थे उस टाइम, वो याद रखिएगा। तो उसको थर्टियथ, थर्टियथ एनिवर्सरी को एक सेलिब्रेट करने के लिए, कमेमोरेट करने के लिए उन्होंने एक लोगो लॉन्च किया, उसमें है star of David, basically star shape का होता है, वो उनके झंडे में भी है, और अशोक का चक्र, अशोक का चक्र हमारे झंडे में है, तो दोनों को मिला के एक लोगो वो किया है। इसकी फोटो आप जाके नेट पे देख सकते हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि आपसे ये पूछा जा सकता है कि जो लोगो एक स्टार ऑफ डेविड और अशोक चक्र का है तो ये किस किस के बीच में हुआ है, कंट्रीज के बीच में, तो याद रखिएगा इंडिया एंड इसराइल के बीच में।
एक पेज एट पे न्यूज़ थी कि plants which are hemi parasites are partially dependent on their host plants for nutrition. Hemi parasites means जो पार्शियली फुली डिपेंडेंट नहीं होते अपने होस्ट प्लांट्स। होस्ट प्लांट मतलब जिस प्लांट पे वो उग रहे हैं पैरासाइट्स फॉर न्यूट्रिशन। अब इसके लिए इंपॉर्टेंट क्या होता है, अब देखिएगा कि पैरासाइट्स जो होते हैं ना वो दो तरीके के होते हैं। एक तो होता है टोटल पैरासाइट्स और दूसरा होता है सेमी पैरासाइट्स या पार्शियल पैरासाइट्स या हेमी पैरासाइट्स कह सकते हो। टोटल पैरासाइट्स क्या होता है, जो टोटल पैरासाइट्स प्लांट होते हैं उनके अंदर वो प्रोसेस नहीं करते क्लोरोफिल। आपको पता होगा क्लोरोफिल ग्रीन कलर का होता है जिसमें आप फोटोसिंथेसिस के थ्रू आप अपना, अ, सीड्स या अपने खाना का अपना होस्ट का वो कर सकते हो। तो उसमें लिखा है कि एक तो होता है टोटल पैरासाइट्स, उनके अंदर क्लोरोफिल नहीं होता है तो वो अपना सारा का सारा खाना अपने होस्ट प्लांट से लेते हैं, ठीक है, चाहे वो उस, अ, होस्ट प्लांट की ब्रांच से निकल रहे हों, स्टेम से निकल रहे हों, रूट से निकल रहे हों, ऐसा नहीं है कि सिर्फ स्टेम से निकलेंगे या रूट से निकलेंगे, ये इंपॉर्टेंट है। दूसरे होते हैं सेमी पैरासाइट्स या पार्शियल पैरासाइट्स या हेमी पैरासाइट्स। इस प्लांट्स का क्या होता है कि इनके अंदर क्लोरोफिल होता है, क्लोरोफिल मीन्स ग्रीन कलर का, जिससे वो फोटोसिंथेसिस से अपना सिंथेसाइज कर सकते हैं फूड खुद ही, ठीक है। मगर ये क्या होता है कि ये खुद का तो कर लेते हैं, मगर जो अपने मिनरल्स के लिए और वाटर रिक्वायरमेंट्स होती हैं इनकी, वो अपने होस्ट प्लांट से ही लेते हैं, ठीक है। इनकी इंपॉर्टेंस बहुत है क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं इकोसिस्टम में, because they provide food for frugivorous birds. Frugivorous birds आप समझते होंगे, ये वो बर्ड्स होते हैं जो, अ, अ, फ्रूट्स खाते हैं, सीड्स खाते हैं प्लांट्स की। कभी ऐसा नहीं है कि फुली वेजिटेरियन होता है, कभी-कभी ये इंसेक्ट्स भी खाते हैं जब इनको प्रोटीन रिक्वायरमेंट या एनर्जी रिक्वायरमेंट होती है। और सबसे बड़ी बात है ये डिस्पर्सल ऑफ सीड्स में भी बड़ी हेल्प करते हैं, तो ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आज इतना ही था, आज कुछ ऐसा साइंस पेज पे कुछ ऐसा नहीं था जिसके नोट्स बनाए हैं। तो that's it for today. Thank you so much for listening and have a good day. Bye, take care, God bless you all.